खंडवा के प्रसिद आरेंड के कैटरिंग ने अब अपनी सेवाओं में विस्तार करते हुए खान पान की घर पहुंच सेवा प्रारंब की है जिसमें आप एक फोन पर पा सकते हैं भोजन थाली, रेडिमेट सबजियां, नमकीन, मिठाईयां और वो भी बिना किसी होम नहीं बलकि संसूधन की मांग कर रहे हैं, इनकी मांग है कि सरकार हमें MSP की गयारंटी दे दे और कुछ थोड़ा सा संसूधन कर ले तो वह मांग जाएंगे, इन किसानों ने अपनी बात मनवाने के लिए आज इंदो रिक्षापूर हाईवे को जाम कर दिया, जिला भारत का, सभी सरकार के नए नियम कायदे को लेकर आज अंदोलन कर रहे हैं, बेशक इनकी मांगे अलग-अलग हो सकती है, लेकिन सरकार से नाराजगी सभी की एक जेसी है, फिर चाहे राज्जी सरकार हो या केंद्र सरकार, खंडवा में आज RSS से जुड़े किसान संगटन को ताबिक कानून में संसोधन करती है, तो हम सरकार के इस नए कानून का पूरी तरह समर्थन करेंगे, किसानों निस्तानिय भासा की महावरे में चेताउनी देते वे कहा की, शादी के पहले हल्दी लगाते हैं, सरकार अभी समझ ले, नहीं तो शादी अभी पूरी बाकी है हमारी मांगे नहीं मानी गई तो, किसान हमारे इशारे का इंकजार कर रहे हैं किसान के हित में हसा अलवार मोटर करेंगे बाकी है पंप जेमल आजी की चोरी होने पर पुलिस आने द्वारा रिपोर्ट दर्ज नहीं की जाती है। जिला बरवानी में जिला खनवा खिर्निया उद्वान परियोजना को बजट में लिया जाए। अब हमारे किसान लोग सबके सब आभी बिल्कुल इंतजार कर रहे हमारे सरकार्द हमारे जो मांगे हैं किसान संग कर रहे हैं अगर सरकार हमारे मुद्धों को हमारी वातों को सिग्रता से पूरा नहीं कर दी तो अंदोलन पी रोड़ पे होगा उसकी जवाबदार पूरी सासन पर सासन कि रहेगी। किसान तो पूरे देश का नाराज है क्योंकि कुछ ऐसे मुद्ध हैं जिनको लेकर किसान अभी संतुष्ट नहीं है और मैं सरकार से हम मदले भारती किसान संग तीन मेने से निवेदन कर रहे हैं कई बार ज्यापन दे चुके कि इन में संसोदन की तत्का लाव सकता है और आ क्योंकि किसान तो संभाइन करता हुए जल्दी पेस्टा किसानों को अपने घर भेजए पर नहीं मान रहे हुए में चाहता हूं कि कानून आता है तो उसमें चोटी मोटी गल्तियां होती है तो अगर संसोधन भी हो जाता है अभी तो मतलब किसानों के हित्में होगा